सो हाय सीयूटी एस्पिरेंट्स, आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है, स्पेशली हमारे Delhi University एस्पिरेंट्स के लिए, एंड that is कि आप सभी की Delhi University की रेस अब शुरू होती है। Delhi University में एडमिशन पाने के लिए जो आपका Phase 1 होता है that is finally opened, and किस तरीके से आपको फिल इन करना है अब मैं आप सभी को Step-by-Step बताने जा रहा हूं। प्लीज गाइस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लेना, because आपके लिए ना डॉक्यूमेंट्स के ऊपर एक बहुत डिटेल वीडियो रिलीज होने वाली है। नाउ सबसे पहले आप सभी को जो CSAS portal का Phase 1 का लिंक है ये आप सभी को पिंड कमेंट में साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पर जब आप सभी क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पोर्टल ओपन होएगा। आप सभी को डायरेक्ट अपना एप्लीकेशन पासवर्ड फिल नहीं करना है। सबसे पहले आप सभी को न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पर जब जैसे ही आप सभी क्लिक करेंगे आप सभी के सामने कुछ इस तरीके का पोर्टल ओपन होएगा, जहां पर आप सभी को अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, अपना कैप्चा डालना है। इसके बाद आप सभी को रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद गाइस आप सभी को एक ओटीपी मिलेगा अपनी मेल के ऊपर जो आप सभी ने अपना सीयूटी फॉर्म फिल करते समय दिया होगा। प्लीज आपके पास वो ईमेल का एक्सेस होना चाहिए। नाउ इसके बाद आप सभी को अपना पासवर्ड बनाना पड़ेगा। एक रिक्वेस्ट मैं आप सभी से करना चाहूंगा, बहुत सिंपल पासवर्ड अपना बनाइएगा, because यही पासवर्ड की मदद से Phase 1 का एक्सेस आपको मिलेगा, Phase 2 का एक्सेस मिलेगा एंड साथ ही साथ Phase 3 का एक्सेस मिलेगा। तो ऐसा पासवर्ड बनाइएगा कि आप कहीं भूल ना जाएं। नाउ जैसे ही गाइस आप सभी अपना पासवर्ड सबमिट कर देंगे ना, आप सभी रीडायरेक्ट हो जाएंगे होम पेज के ऊपर एंड होम पेज आप सभी का कुछ इस तरीके से दिखेगा। एंड अगर आप सभी ने रजिस्ट्रेशन कर लिया होगा पासवर्ड के बाद तो सिंपली आप सभी यहां पे अपना एप्लीकेशन नंबर डालिए। इसके बाद आप सभी ने जो अभी अभी पासवर्ड बनाया है अपना पासवर्ड यहां पे डालिए। फिर आप सभी को कैप्चा मिलेगा, कैप्चा को वेरीफाई करिए एंड then आप सभी लॉगिन पर क्लिक करिएगा। जैसे ही आप सभी लॉगिन पर क्लिक कर देंगे आप सभी के सामने 7 स्टेजेस में अपना CSAS Phase 1 फिल करने का ऑप्शन खुल जाएगा। मैं आप सभी को बहुत अच्छी से तरीके से समझाने जा रहा हूं, कनेक्टेड रहिएगा। नाउ आप सभी के लिए कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस ये आपको यहीं पे ही दिख जाएंगी एंड that is कि आप सभी का अभी Phase 1 ओपन हुआ है जहां पर आप सभी अपनी डीयू में अप्लाई करने जा रहे हैं। Phase 2 होगा प्रेफरेंस फिलिंग का एंड Phase 3 होगा सीट एलोकेशन का। फीस अभी आप सभी को कितनी देनी है, अगर आप सभी जनरल कैटेगरी, ओबीसी एंड ईडब्ल्यू से बिलोंग करते हैं तो ढाई सौ रुपए आपको देने हैं। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी को हंड्रेड रुपीज सबमिट करने हैं। कुछ और कोर्सेज में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे कि बीएफए में अप्लाई करना चाहते हैं, बीए ऑनर्स इन म्यूजिक में करना चाहते हैं, तो चार सौ रुपए की एक्स्ट्रा फीस आप सभी को देनी पड़ेगी। एंड अगर आप ईसीए और स्पोर्ट्स कोटा में अप्लाई करते हैं तो सौ रुपए की एडिशनल फी और आप सभी को देनी पड़ेगी। तो पहले इस तरीके के जो आपके सामने इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस खुलेंगे, डॉक्यूमेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी, अच्छे से पहले उसको पढ़ लीजिएगा। उसमें एक जगह पर आप सभी को मेंशन मिलेगा कि आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं ये सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए। ये सेल्फ अटेस्टेड क्या होता है ये मैं आगे आप सभी को बता दूंगा। ना इसके बाद इस तरीके से आपका सेवन स्टेजेस में पूरा एप्लीकेशन फॉर्म डिजाइंड है। सबसे पहले आप सभी को अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करनी है, जिसमें से आपका जो नेम है, आपकी ईमेल आईडी है और आपका जो जेंडर है, जो आपने सीयूईटी फॉर्म में भरा था वही सेम आप सभी के CSAS portal पे भी रिफ्लेक्ट होने लगेगा। एंड ये तीनों इंफॉर्मेशन आप सभी की नॉन एडिटेबल है। इसका मतलब कि भैया आप सभी को कैटेगरी चेंज करने का मौका मिलेगा। नाउ सेकेंडली, आप जब अपनी पर्सनल डिटेल फिल करेंगे तो इसके अंदर आप सभी को alternative email ID and alternative mobile number भरने का भी मौका मिलेगा। कई बच्चे इसको इग्नोर कर देते हैं। मैं आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज आप सभी ऑल्टरनेटिव ईमेल आईडी और ऑल्टरनेटिव अपना मोबाइल नंबर जरूर दीजिएगा। एंड आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं आप सभी को DU Buddy के एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव के बारे में बताना चाहूंगा and that is about personal counselling. DU Buddy app पर अब आप सभी को पर्सनल Counselling का भी ऑप्शन मिलेगा। जब आप सभी इस पर क्लिक करेंगे तो आप सभी के सामने अलग-अलग तरीके की Counselling ऑप्शंस आपको मिलेंगे, जिसमें से इस समय आपके लिए इंपॉर्टेंट है Delhi University Admission 2024 document verification related counselling पाने के लिए। आप सभी को इस Counselling में आपकी university, course, domain, subject selection, इन सब में भी मदद करी जाएगी। Now DU Buddy ये चाहता है कि हमारा कोई भी स्टूडेंट डॉक्यूमेंट्स की वजह से अपना एडमिशन रिजेक्ट ना करा दे, इसीलिए अगर आप सभी अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाना चाहते हैं तो आप सभी को यहां पर ज्वाइन फॉर 199 पर क्लिक करना है। एक मिनिमल अमाउंट ऑफ 199 जब आप पे करेंगे तो DU Buddy की तरफ से आप सभी को एक गूगल मीट सेशन का एक लिंक प्राप्त होगा। एंड आप सभी जो गूगल मीट करना चाहते हैं आप DU Buddy के मेंटर के साथ, उसका जो डेट है और टाइम है आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। जब आप सभी मीट के लिए सक्सेसफुली रजिस्टर करेंगे तो आपके पास एक ये कंफर्मेशन मैसेज आएगा एंड आप सभी का जो पर्टिकुलर डेट एंड टाइम है उस पर आपको ज्वाइन करना है एंड लाइव आपके जो मेंटोर होंगे आपके डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेंगे। DU Buddy का लिंक आप सभी को मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ना उसके बाद गाइस बहुत स्टूडेंट्स को डाउट रहता है कि भैया वार्ड कोटा क्या है। तो बेसिकली गाइस वार्ड कोटा सिर्फ उन स्टूडेंट्स के पास होता है जिनके पेरेंट्स भी दिल्ली यूनिवर्सिटी में काम कर रहे हैं। अगर आपके पेरेंट्स डीयू में काम कर रहे हैं आपको वार्ड कोटा मिलेगा, अदरवाइज नॉट। इसके बाद कई और कोटाज में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कश्मीर कोटा होता है, आपका बीपीएल कोटा होता है, पीडब्ल्यूबीडी कोटा होता है, सीडब्ल्यू कोटा होता है आर्मी पीपल के लिए। तो अगर आपके पास इनमें से कोई कोटा है येस पर क्लिक करिए एंड अगर आप येस पर क्लिक करते तो उससे रिलेटेड रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स भी आपके पास होने चाहिए, अदरवाइज नो पर क्लिक करके आप फर्दर प्रोसीड करिए। जब आप फर्दर प्रोसीड करेंगे तो आप सभी को कोई अपना आइडेंटिटी टाइप कार्ड भी सबमिट करना पड़ेगा, जैसे आपको PAN card, driving licence submit करना पड़ सकता है, लेकिन आप सभी स्टूडेंट्स के पास आपका आधार कार्ड ही हैंडी होगा। ना भैया आधार कार्ड का कहीं ऑप्शन नहीं दिख रहा है। ऑप्शन क्या ऑप्शन है, जहां पर भी आप सभी को ना अदर वैलिड आइडेंटिटी टाइप देखने को मिलता है, उस ऑप्शन पर क्लिक कर दीजिएगा। उस ऑप्शन की मदद से आप अपना आधार कार्ड सबमिट कर पाएंगे। Now guys अपनी पर्सनल डिटेल फिल करते ही आप सभी को अपनी बैंक डिटेल्स भी फिल करनी पड़ेगी। अब भैया आप सभी से आपकी बैंक डिटेल्स क्यों मांगी जा रही है? देखो गाइस ऑब्वियस सी बात है, कोई बच्चे को अगर कोई लोअर कॉलेज मिल जाएगा, अगर वो चाहेगा कि भाई मुझे इसमें एडमिशन नहीं लेना, लेकिन आप लोगों ने अगर उसकी फीस सबमिट कर दी होगी तो आगे चल के आप उसका रिफंड भी तो मांगे कि, कि भाई मुझे एडमिशन नहीं लेना, मेरे पैसे वापस करो। तो वो जो रिफंड होगा ना, वो रिफंड आपके जो अभी आप बैंक डिटेल सबमिट करेंगे उसी में सब आपका रिफंड आएगा। तो ये जो बैंक डिटेल है बहुत ध्यानपूर्वक आपको सबमिट करनी है। जैसे ही आप सभी अपनी पर्सनल डिटेल फिल कर लेंगे, इसके बाद आप सभी के सामने आपकी अकेडमिक डिटेल्स फिल करने का ऑप्शन आएगा। कुछ भी नहीं है, आप सभी को अपनी परसेंटेज बतानी है, सब्जेक्ट के बारे में बताना है, प्रैक्टिकल में कितना स्कोर है, थ्योरी में कितना स्कोर है, सिंपल आप सभी को वो सिलेक्शन करना है। लेकिन आप में से कई बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि भैया हमें बेस्ट ऑफ फाइव के बारे में बताना है या फिर बेस्ट ऑफ सिक्स सब्जेक्ट की जानकारी देनी है। आपने बारहवीं में जितने भी सब्जेक्ट के एग्जाम दिए हैं सभी सब्जेक्ट की डिटेल्स आप सभी को देनी है। कोई बेस्ट ऑफ फाइव या कोई बेस्ट ऑफ सिक्स नहीं करना है। सभी सब्जेक्ट की डिटेल आपको आपके CSAS portal में अकेडमिक डिटेल्स में सबमिट करनी है। इसके बाद दो और कैटेगरी आ जाती है, स्पोर्ट्स की कैटेगरी एंड ईसीए कैटेगरी। अगर आप सभी के पास कोई स्पोर्ट कोटा है, जैसे आपने जैवलिन थ्रो हो गया या फिर आपका रनिंग एथलेटिक्स में कोई इंपॉर्टेंट अचीवमेंट आपने हासिल करी है, तो आप स्पोर्ट स्पोर्ट कोटा में अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपने कोई extra curricular activity like drawing, painting में आपने पार्टिसिपेट किया है, जोनल लेवल, स्टेट लेवल तक कुछ हासिल किया है, तो आप सभी को ईसी कोटा मिलने के हाई चांसेस रहेंगे। तो आप सभी का स्पोर्ट्स कोटा अगर आपके पास है, ईसी कोटा आपके पास है, इनमें अप्लाई करिए, अदरवाइज आप सभी आगे मूव करिए। Now guys एक बार अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद, जिसमें से आप सभी के जो आपकी खुद की पिक्चर है और आप सभी का जो सिग्नेचर है, जो आपने सीयूईटी फॉर्म में दिया था वही सेम टू सेम आपके CSAS portal पर भी रिफ्लेक्ट होने लगेगा। आप सभी को बस अपनी टेंथ एंड ट्वेल्थ की ओरिजिनल मार्कशीट की जो पीडीएफ है ये अपलोड करनी पड़ेगी। आप सभी के सामने एक चेकलिस्ट ओपन होगी, इस तरीके से चेकलिस्ट होता है। आप सभी को हर एक एक चेकलिस्ट पर टिक करना है, एक पे भी टिक नहीं करोगे तो आप सभी आगे मूव नहीं कर पाओगे। हर एक एक जो आपका चेकलिस्ट बॉक्स है उस पर टिक करने के बाद आप सभी के सामने प्रीव्यू का ऑप्शन आएगा। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा प्रॉपर अपने फॉर्म को चेक करिएगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने कोई गलती कर दी तो सीयूईटी की तरह आपका CSAS में कोई करेक्शन विंडो नहीं आएगी। साथ ही साथ आपकी जो CSAS की ये विंडो है ये कम से कम दो से तीन हफ्ते तक खुली रहेगी, तो कोई जल्दबाजी करने की भी जरूरत नहीं है।
आप सभी जब अपना प्रीव्यू कर लेंगे, सक्सेसफुली प्रीव्यू करने के बाद आप सभी को फी पेमेंट करनी पड़ेगी, ढाई सौ रुपए, सौ रुपए आपको पे करने पड़ेंगे। जैसे आप सभी को नीचे भी मैं दिखा देता हूं, आपने जब अपनी पर्सनल डिटेल फिल कर ली, ये ग्रीन मार्क हो जाएगा, अकेडमिक ग्रीन हो जाएगा, स्पोर्ट्स ईसी ग्रीन हो जाएगा, अपलोड कर दिए डॉक्यूमेंट्स ग्रीन हो जाएगा। लेकिन अगर आपकी पेमेंट पेंडिंग होगी तो वो कुछ इस तरीके से दिखेगी। तो जरूर गाइस अपने टाइम पर पेमेंट कर देना और अपना जो CSAS का फॉर्म है तीन चार दिन बाद जरूर फिल कर लेना। ना आप सभी का क्वेश्चन होगा कि भैया सेल्फ अटेस्ट क्या होता है। लिटरली बता रहा हूं गाइस, इस चीज के ऊपर भी लोग डिटेल वीडियोस बनाएंगे। मैं सिंपल सी चीज आपको बता रहा हूं, आप अपनी टेंथ की मार्कशीट जो भी आपको सबमिट करनी है उसकी फोटोकॉपी लीजिए। फोटोकॉपी जब आप लेंगे ना तो आप सभी को उस पर सिंपली इस तरीके से सेल्फ अटेस्ट लिखना है। अपनी टेंथ की मार्कशीट पे, ट्वेल्थ की मार्कशीट पे सेल्फ अटेस्ट लिखिए और अपना यहाँ पे साइन कर दीजिए। अपना साइन कर दिया, सेल्फ अटेस्ट कर दिया, आपके डॉक्यूमेंट्स सेल्फ अटेस्ट हो गए हैं। बस इसी को सेल्फ अटेस्ट कहा जाता है। अपनी ओरिजिनल मार्कशीट पर सेल्फ अटेस्ट मत कर देना, अदरवाइज आगे प्रॉब्लम होएगी। So I hope guys this video is going to help you a lot. बहुत सारी चीजें मैंने आप सभी को इस एक वीडियो में प्रोवाइड करी है। चैनल को अभी अभी सब्सक्राइब कर लेना, because document से रिलेटेड एक बहुत ही डिटेल वीडियो बहुत जल्द आने वाली है।